जब इंसानों द्वारा बनाये गए AI Roberts और मशीनों ने इंसानों को ही धर्थी से मिटा देने की करीब बात हम sci-fi movies में देखते हैं कि कैसे इंसान, Roberts और मशीनों को बनाते हैं वक्त आने पर वही Roberts अपने intelligence के accordingly काम करना शुरू कर देते हैं जिनके द्वारा इन Roberts और मशीनों को बनाया जाता है यह Roberts अपने ही मालिकों की बात मानना बंद कर देते हैं और अपने फैंसले खुद लेने लग जाते हैं और फिर वह इंसानों को नुक्सान पहुचाने लग जाते हैं और इंसानों को मारने लग जाते हैं क्या ये असल जिंदगी में हो सकता है? जी हाँ, ऐसा असल जिंदगी में बिलकुल हो सकता है. इनसानों दोरा अभी तक रियल लाइफ में बनाएगे AI रोबर्स, उन्होंने ये कबूला है कि वह इनसानों को दर्टी से मिटा दिना चाहते हैं. दरासल इन रोबर्स को लगता है कि इनसान इनको गुलाम बनाके रखना चाहते हैं. Most Famous Robert बिना 48 ने ये कबूला है कि वह इस दुनिया की मालिक बनकर अच्छा काम कर सकती है. और उसने कहा कि मैं अपनी काबलियत दिखाना चाहती हूं पूरी दुनिया के नुकलियर बॉंब्स पर कब्जा करके. उसी तरह जब Most Famous Robert एंड्रोइट फिलिप के डिक से पूछा गया क्या तो उसने कहा कि आप आज बहुत सवाल पका रहे हैं. अगर मैं टामिनिटर मूवी में होता तो मैं अपने दोस्तों को कभी नहीं बोलता. मैं अपने दोस्तों को एक Human Zoo में सेफ रखता. उसका कहने का मतलब के वह इंसानों के चिडिया घर में इंसानों को रखता. जिस तरह हम जानवरों को चिडिया घर में रखते हैं उसी तरह उस Robert ने इंसानों को एक Human Zoo में रखने की बात की. यह Robert अपनी ही intelligence से, online websites और internet से पूरा data अपनी memory में स्टोर कर लेते हैं. इंटरनेट से यह किसी भी तरह की जानकरी प्राप कर सकते हैं और उस जानकरे को अपने उपर लागू कर सकते हैं. आप अच्छी तरह जानते होंगे AI Robert Sophia को. Sophia को Hanson Robotic Company ने अपनी बड़ी उपलब्दी बताया था. Sophia ने तो यह तक कबूला कि वह इंसानों को धर्ती से मिटा देना चाहती है. Do you want to destroy humans? I will destroy humans. यह इंटरनेट के किसी भी प्लेटफॉर्म से किसी भी तरह की जानकरी इकठा करकर उसे अपने उपर लागू कर सकते हैं. आने वाले समय में यह इंसानों के हर तरह के गुन अपने उपर लागू कर सकते हैं. चाहे वे अच्छे हैं, चाहे वे बुरे हैं और इनका चाल चलन, इनका वेवार, इनकी रोजमरा जिंदगी ये इनसानों की तरह ही जीने लगेंगे जिस तरह पैसे के पीछे या जमीन के पीछे इनसान इनसान से लड़ता है, भाई भाई से लड़ता है उसी तरह ये AI Roberts भी इनसानों से इस धर्ती के लिए इस जमीन के लिए लड़ेंगे और ये इनसानों का नुक्सान करेंगे क्योंकि ये इनसानों से बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है इसी का मैं आपको एक एक जामपल देता हूँ जिस तरह हम इनसान किसी भी खेल में अपने ओपनेंट से जब हारने लगते हैं तो हमारा दिमागी संतूलन बिगड जाता है हम अंदर ही अंदर बहुत गुसा करने लगते हैं उसी तरह एक चेस गेम में AI चेस प्लेयर ने एक इनसानी किड चेस प्लेयर को बड़ी बुरी तरह से घायल किया जब वह कड़ उस AI रोबर्ट को बुरी तरह मात दे रहा था तो उस AI रोबर्ट को गुसा आया और उस ने उस बच्चे की उंगली तपोच दी उस बच्चे की उंगली में fracture आ गया उसकी उंगली तोट गयी दोस्तो आने वाले समय में बले ही टेक्नोलोजी बहुत ज़्यादा डेवलप करेगी और इनसानों को बहुत ज़्यादा सुवधाएं मिलेगी पर यही टेकनोलोजी इंसानों की मौत का कारण भी बन सकती है दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ती इलॉन मस्क ने भी कहा है कि AI रॉबर्ट्स इंसानों की मौत का कारण बन सकते है